हेलो गाइज और बाक टू माई चैनल तो गाइज आज स्ट्रेपने को हो गए एट विक्स कंप्लिट तो एट विक्स में कुछ ऐसी दिखती है तो मैं कुछ साइंस आपको बताऊंगा जो मुझे इस वीक में दिखे है तो वीडियो को आखिर तक बने रही है वीडियो पसंद कि आख बीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं होतों चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो चलिया आपको दिखाता हूं कर दो गाइज एट विक्स में कुछ ऐसी दिखती है देख सकते हो आप तो पहला दुस्टाइन आप देख सकते हो गाई यहां का पोर्षिन आपको को दिख रहरा होगा कि यहां से यह पॉर्शन वेफिते माँध को नाजर आरहा होगा आपको और आप एस करेंगे तो यह कही बाल आपको खड़े हुए नजर आएगे जैसे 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 पेट जढ़े बाड़ा होता जाता है जैसे जैसे दिन चले जयाते आगे विएसे विए से इमें जाने यहां किया। आपको दिख भाल कि यहां से साओं है तो आप देख सकते हो इसका फैलिए उतना इंक्रीज नहीं हुआ है गईस फिर बेदेख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है एट विक में तो गाइस चलिए मैं आपको अगला साइन दिखाता हूं तो गाइस मुझे सेवन विकटो को को ओएज यह कंफर्म नहीं हो रहा था है यह कंशी मरें यह अपकीमल तो आप देख सकते हो Kaiं इसके जो यह मेम्री ग्लांड्स है इनका साइज भी बढ़ गया है इसका आपने और वीडियो अगर देखी होंगी तो आपको दिखा होगा कि 40 days से आपको कई कई फीमेल में इमरी ग्लांड्स बढ़ना चालू दिख रहे होंगे लेकिन इसका वह इसा नहीं था इसके अभी 48 days के बाद से ही यह बढ़ने चालू हो गया है तो आप देख सकते हो इनमें अभी मिल्क भी आना चालू हो गया है गई तो आप देख सकते हो इस यह थोड़े से कम पपीज देंगी तो गाइस अगर आप ज्यादा शोर नहीं हो पार है आपकी फीमेल भी कंसिव है या नहीं तो आप 50 डेस तक इंतजार कीजिए उसके बाद आप क्या कीजिए इसके यहां पेट पर थोड़ी देर ऐसे हाथ रखके कॉंसेंट्रेट कीजि तो आपको हाँ पर पपी की मॉमेंट फील होगी तो उससे भी आप आपको तो गाइस एट विक में आपको पपी की मॉमेंट नजर आएगी और इनके निपल्स में भी ग्रोध नजर आएगी आपको तो बस यही साइन आपको एट विक में दिखाई देंगे तो अगर वीड मिलते हैं अगले वीडियो में इस चैनल पर डालता रहूंगा तो वो देखते रहे हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थेंक्यों